हलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटीब चैनल एक्जाम वारियर्स पिकिन्स में देखे एक बहुत ही मैसेज आया मुझे अब यह भी तुरत और मैं देख करके काफी जादा स्रॉग्ड हो गया कि यह कैसे हो सकता है क्योंकि अभी जस्ट रेसेंट मैंने एक चीज के लिए पता किया कि क्या हमें आरत जो प्रियागराज डिवीजन में जो हम लोग का पैनल आया हुआ है और जिनका भी पैनल आया हुआ है तो उनके लिए रोजगार मेला में कब बुलाया जाएगा क्या कोई लिस्ट आएगी या फिर कोई नोडिफिकेशन आएगा यह नहीं आएगा, वहाँ पर हम इसके बारे में कोई जनकारी नहीं दी गई, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया भी था, इवन एट अरारसी में भी हमको बोला गया कि कोई ऐसा है नहीं, कब बुलाया जागा, क्या बुलाया जागा, किसी कुछ पता ही नहीं है, कोई कि आखिर हुआ कैसे, मतलब कोई बता नहीं रहा है, DRM ऑफिस में गया था, वहीं से यह सारी चीज़े की जाती है, मैसेज की जाता है, बट वहाँ भी मुझे इस तरह की कोई जनकारी मुझे दी ही नहीं गई, तो फाइनली यह मैसेज देखर के मैं सौक्ट हो गया, और यह मैं जानना चाता हूँ कि क्या आप लोग अभी यह मैसेज आया है, जो कि रोजगार मेला में आपको बुलाया जाएगा, तो देखते हैं इस वाले मैसेज में क्या लिखा है, वो मैं आपको दिखाता हूँ, क्या पढ़के बताता हूँ, कब विजट करना है, क्या डेट है, और किस टाइम में विजट करना है ठीक है ये सारी चीज़े हैं वीडियो को पसंद आये तो जरूर आप लोग लाइक किया करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्किल मदो लिएगा एक चीज़ और सब्सक्राइब करिएगा ताकि जब हम जाएंगे वहां रोजगार मेल में तो वहां पर क्या-क्या इवेंट होंगे क्या तरीके से चीज़े होंगी उन सभी चीजों को मैं आपको यहां पर लाइव भी सोचूंगा प्रैक्टिस करूंगा दिखाने के लिए अगर नहीं कर पाँगा तो रिकॉर्ड जरूर आपको वीडियो दे दूंगा तो इसल यह मैसेज हमें फ्लैस किया गया है तो हलाकि यह माई गौर्मेंट की तरफ से आ जातो है वहीं से होता है तो काफी जादा कन्फ्यूजन था मेरे में यह वह फेक तो नहीं है ना यह भी मुझे लग रहा था लेकिन इस चीज़ को देख करके जरूर्ट से आप क्या सकते हो क यह फेक नहीं है गवर्मेंट ऑफ इंडिया की तरफ चाहिए यहां पर एक लिंक भी दी गई है इस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इस पर क्या लिखा गया है तो मैं आप भी आपको दिखाऊंगा कि इस पर क्लिक करने से क्या चीज़े आ रही है ठीक है तो देख वर्च्वल इवेंट है जो कि 13 अपरल 2023 को बुलाया गया है फ्रॉम 10.30 एम ओनवार्ड वेर अनेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी विल बी एड्रेसिंग 71,000 नियू रिकूर्टर्स तू सेंट्रल गॉवर्मेंट ठीक है तो 71,000 जो है इंपलो नुद नियू रिकूर्टर है ओल अबर इंडिया के ठीक है तो यहां भी एक आपको ध्यान रखने वाली बात होगी कि नरेंद्र मोदी फिजिकली वहां पर विजिट करेंगे नहीं करेंगे इसके बारे में तो यहां पर यह देखके लग रहा है कि फिजिकली नहीं हो जाएगी तो उसमें जो है ना इन सभी 71,000 को एड्रेस एक साथ किया जाएगा ठेके तो एक तरीके से ये जो है ना पूरा का पूरा लिंक आ चुका है और इसे देख करके काफी जाधा है रान हो गया मैं कहां कि यह क्या चीज है ठेके आपको भी इस तरह की चीज़े अगर मै प्रियाग्रास डिवीजन के जितने भी कैनिडेट है उनको अब यह धीरे-धीरे मैसेज आही जाएगा ठेके तो फाइनली यह सारी चीज़े है इसके बाद यहां पर लिखा गया है प्लीज यूज तो लिंक बिलो तो ज्वाइन दो इवेंट को ज्वाइन करने के लिए क् प्लीज को ज्वाइन कैसे करना है उसके लिए आपको लिंक पर क्लेक करना होगा और उसे इमेल आईडी पर भी सेंड किया जाएगा तो चलिए अब हम देखते हैं कि इस वाले लिंक पर क्लिक करने से क्या ओपेन होता है तो देखिए उस लिंक पर क्लिक करते हैं ये वाला पेज खुल करके आया है है ना अभी मैं इसको देखता हूँ और क्या कहते है पीम इंडिया वेब कास्ट डॉट एन इसी डॉट इन तो यहां पर देखते हैं लिखा गया मानने प्रधार मंतरे जैपूर दिली के बीच अ और क्या चीजे दिखी इसमें देखते हैं तो यहां पर तो कुछ नहीं मिला लेकिन यहां पर हम जाते हैं तो देखिए यहां पर जब क्लिक करेंगे तो यहां पर वेब कास्ट पोर्टल लिखा हुआ है इस पर क्लिक करने से यह वाला पेज खुल जाएगा और इसको खुल यहांग पर देखते हैं क्या यहां पर लिखा गया है अप कि यहां पर ने पर लिखा गया है ना तो आपको actual में कहीं जाने की जरूत है नहीं ये जो आप लिख दे हो ना link इसमें जो है आपको 13 अपरेल को साड़े दस बजे जो है इसमें ये link अक्टिवेट हो जाएगा इस पे से आपको जो है मोधी जी उदर से speech देते वे दिखाई देंगे ठीक है तो यहाँ पर physically आपको कहीं विजिट करने की जरूत नहीं है क्योंकि इस वाले जो मैसेज है ना इसमें आप देखिए उसको पढ़ने में थोड़ा सा understood करना होगा क्या चीज कि यहाँ पर जो लिखा गया है ना virtual event और इस लिंक पर जब मैं गया तो आपने देखा कि वहाँ पर एक webcast online program platform है जहां से आप जोइन कर सकते हैं और तीसरी जो चीज यहाँ पर लिखी गई है कि यूर आपपाइंट्मेंट लेटर विल बी इसूड सेंट यूर रजिस्टर एमेल आईडी तो इस डेट में जो है वह जिस टाइम पर अड्रेस कर रहे होंगे मोदी जी उसी टाइम पर यह लेटर जो है आपको मिल जाएगा तो कुल बिलागर करके कहीं भी विजट करने की जोड़त नहीं है सेंपली फोन में ही आपको मोदी जी को लेसन करना होगा चाहे तो करिए या फिर नहीं भी कर सकते हैं लेकिन तेरा तारीक को ही आपको जो है यहाँ पर जो आपको जोनिग लेटर मिल जाएगा बिलागर के यही इंफ्रमेशन है अप जाएगर के नहीं आपको जो भी मैसेज आया होगा इस तरीके का यहीं कि उस date में इस link पर click करेंगे और आप join करेंगे ठेक है तो यही एक information थी जो आपको देनी थी उमिद करता हूँ यह information जो है आपको समझ में आ गया होगा यह आखिर में क्या चीज़े हैं जो इसमें आई हुई है और किस तरीके से हम इसको join करना है और इसमें किस post पे हुआ है आपकी joining और किस date में आपको जा करके report करना है यह सब कुछ है उसमें inform रहेगा और आपको उसमें सीज़े पता चल जाएंगी तो चलिए यह information थी आपके वीडियो में मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए आपके जो भी message है जो भी आपको courage है जरूर कमेंट करते रहेए और वीडियो पसंद आए तो इसे जरूर आप लाइक करिए और चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा ठीक है चलिए मिलेंगे next वीडियो में आपका दिन सुब रहे है जय हिंद जय वारत